स्वागत है आप लोगों का आपके YouTube channel crack SSC exams में। अगर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि इस चैनल के अपलोड किए हुए videos का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो हमारे पिछले क्लास में हम लोगों ने अकबर और महाराणा प्रताप के बारे में डिस्कस किया था, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट दो किंग्स थे Mughal Empire के। और आज के क्लास में हम लोग Jahangir के बारे में detail में जानने वाले हैं। तो Jahangir ने कब से कब तक शासन किया था? इन्होंने 1605 एडी से 1627 एडी तक इन्होंने शासन किया था। Jahangir कौन था? ये अकबर का एल्डेस्ट सन था। इनका ओरिजिनल नाम था सलीम, लेकिन सिंहासन पर बैठने से पहले इन्होंने एक टाइटल अज्यूम किया था, क्या नाम से? तो नूरुद्दीन मोहम्मद Jahangir नाम से ये सिंहासन पर बैठा था। He mostly lived in Lahore. ये ज़्यादातर टाइम कहाँ रहते थे? ये लाहौर में रहते थे। Which he adorned with gardens and buildings. Adorn मतलब होता है सुशोभित करना। तो लाहौर को जहाँ पे ये रहते थे उस जगह को ये सजा के रखते थे, ठीक है, किन से? तो गार्डन से एंड बिल्डिंग से। But soon his eldest son Khusro revolted. लेकिन जल्दी क्या हुआ, उनका जो एल्डेस्ट सन था अर्थात Jahangir का एल्डेस्ट सन कौन था? खुसरो। इन्होंने क्या किया, इन्होंने रिवोल्ट कर दिया, इन्होंने विद्रोह कर दिया अपने पिताजी के विरुद्ध। गुरु अर्जुन देव ये कौन थे? ये फिफ्थ सिख गुरु थे। इन्होंने हेल्प किया था खुसरो को रिवोल्ट में, किसके अगेंस्ट? तो Jahangir के अगेंस्ट, अपने पिता के अगेंस्ट। तो इनको भी क्या दिया गया था? मृत्यु दंड दिया गया था। So he was also executed after five days of torture. तो पाँच दिन टॉर्चर करने के बाद इनको मार डाला गया था। किसने मारा था? तो Jahangir ने मारा था। Rana Amar Singh of Mewar submitted before Jahangir in 1615। तो 1615 एडी में क्या हुआ था, राणा अमर सिंह ने सबमिट कर दिया था, सरेंडर कर दिया था Jahangir के सामने। ये कौन थे? राणा अमर सिंह थे महाराणा प्रताप के पुत्र, जिनके बारे में हम लोगों ने हमारे पिछले क्लास में डिस्कस किया था। तो क्योंकि ये सबमिट कर चुके थे किसके पास? Jahangir के पास। तो क्या हुआ था, इनका जो पुत्र था राणा सन करण सिंह, इनको क्या बना दिया गया था? मनसबदार बना गया था मुगल कोर्ट का। किसने बनाया था? Jahangir ने बनाया था। फेस्ड अ फॉर्मिडेबल ओपोनेंट, एक भयंकर प्रतिद्वंदी का उनको सामना करना पड़ा था। कौन थे वो? वो थे मालिक अंबर। कब? तो in his expedition to Ahmednagar, जब वो अहमदनगर गए थे तब उनको क्या एक प्रतिद्वंदी का सामना करना पड़ा था जो कि काफी भयंकर थे। कौन थे? मालिक अंबर।
His greatest failure was the loss of Kandahar to Persia in 1622। तो 1622 में क्या हुआ था, उन्होंने कंदाहार नामक प्लेस जो कि अफगानिस्तान में स्थित है इसको खो दिया था। और इस पर किसने कब्जा किया था, तो पर्सिया ने कर लिया था इस पर कब्जा। तो इसको क्या माना जाता है, इसको ग्रेटेस्ट फेलियर उनका माना जाता है। The most important event in Jahangir life was his marriage to Mehr un Nisa. तो Jahangir का विवाह किसके साथ हुआ था, मेहर अन्निसा के साथ हुआ था। कब हुआ था, 1611 एडी में हुआ था। मेहर अन्निसा कौन थे, ये वीडो थे, विधवा थे किनके, तो शेर अफगानी के। और मेहर अन्निसा को ही बाद में क्या नाम दिया गया था, नूर जहान नाम दिया गया था। She had a great influence on Jahangir life. तो Jahangir के लाइफ पर उनका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा था। As she was given the status of Padshah Begum, उनको पादशाह बेगम नामक एक स्टेटस दिया गया था। ये क्या था, एक टाइटल था जो कि first lady of Mughal empire को दिया जाने वाला एक टाइटल था। Coins were stuck in her name, जो भी कॉइन्स बनते थे उन पे किसका नाम लिखा जाता था, उनका नाम लिखा जाता था। She got high position for her father. उनके फादर कौन थे, इल्माद उद दौला। इनके बदौलत उनको क्या मिला था, हाई पोजीशन मिला था उस टाइम। और उनके ब्रदर के बदौलत, उनका ब्रदर कौन था, उनका भाई कौन था, Asaf Khan. She married Asaf's daughter. तो असफ खान का जो डॉटर था कौन, मुमताज महल, उनका विवाह इन्होंने करवाया था किनके साथ, खुर्रम के साथ। और यही बाद में क्या नाम से फेमस हो गए, शाहजहां नाम से फेमस हो गए। तो इससे हुआ क्या था, this cemented the alliances. Alliances मतलब होता है रिलेशनशिप। तो इससे क्या हुआ था, जो रिलेशनशिप था किनके बीच, नूरजहां के बीच, उनके फादर के बीच, असफ खान के बीच और खुर्रम अर्थात शाहजहां के बीच, ये रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा मजबूत हो गया था उस time. This alliance practically ruled the empire for ten years. और इन्होंने ही क्या किया था, इस एम्पायर पे दस साल तक राज किया था, शासन किया था। प्रॉब्लम कहाँ से स्टार्ट हुआ, जब नूरजहां ने मैरिड हर डॉटर, उनकी जो पुत्री थी उनका विवाह किससे कर दिया, to Jahangir youngest son Shahryar से कर दिया। Now Noor Jahan supported him, अब नूरजहां उनको सपोर्ट करने लगी for the heir apparent. Heir apparent मतलब होता है उत्तराधिकारी, अर्थात प्रत्यक्ष वारिस के रूप में उन्होंने क्या, उनको सपोर्ट किया। All these events hampered the military events for the recovery of Kandahar. तो Jahangir पहले ही कंदाहार प्लेस को खो चुके थे, किसके पास, पर्सिया के पास। इनका पहला एम था इस प्लेस को रिकवर करना, लेकिन ये पॉसिबल नहीं हो रहा था इन सब इवेंट्स के वजह से। ये क्या कर रहा था, हैम्पर कर रहा था मिलिट्री इवेंट्स को।
Had a chain of justice outside his palace in Agra. तो आगरा में क्या था? उनका एक चेन ऑफ जस्टिस था, न्याय की जंजीर था। इसको क्या कहा जाता था? इसको जंजीर ई आदिल कहा जाता था। He also laid a number of garden. Laid मतलब होता है कीप, तो वो बहुत सारे गार्डन्स भी रखते थे। सच एज कुछ इंपॉर्टेंट गार्डन्स क्या क्या थे? तो शालीमार गार्डन और निशात गार्डन्स। ये कहाँ स्थित है? ये Kashmir में स्थित है। Captain Hawkins and Sir Thomas Roe visited his court. Captain Hawkins और थॉमस रो उनके सभा में आए थे। Due to the efforts of Thomas Roe English factories, तो इंग्लिश फैक्ट्रीज को एस्टेब्लिश किया गया था सूरत और अन्य सभी जगह में, ठीक है, सम अदर प्लेसेस। किनके एफर्ट के बदौलत? तो सर थॉमस रो के एफर्ट के बदौलत। Pietra Valli famous Italian traveller, ये कौन थे? फेमस इटालियन ट्रैवलर थे, ये उन्हीं के टाइम आए थे, उन्हीं के शासनकाल में आए थे। Tobacco growing started during his reign, तो उन्हीं के शासनकाल में टोबैको का खेती होने लगा था, स्टार्ट हुआ था। It was brought by the Portuguese, इनको लेकर कौन आए थे? टोबैको को लेकर कौन आए थे? पोर्तुगीज लेकर आए थे। बाद में Jahangir ने इस पर पाबंदी भी लगा दिया था।